ये भाई बताते हैं कि जो उनकी दादाजी की जो तबीयत है 15 दिनों से बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, उनका यूरिन पास नहीं हो रहा था, जिसकी वजह से उनकी स्थिति इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई थी कि उनकी मरने जैसी स्थिति हो गई थी, क्योंकि 15 दिन से बिल्कुल भी यूरिन नहीं हो रही थी। डॉक्टर के पास लेके गए, डॉक्टर के पास इलाज करवाया, इंजेक्शन दिया, कोई आराम नहीं मिला। डॉक्टर चेंज किया, दूसरे डॉक्टर के पास ले गए, सलाइनें लगवाई, जो ट्रीटमेंट होना चाहिए वो सारा कुछ ट्रीटमेंट हुआ, लगातार डॉक्टर के कहे अनुसार दवाइयां दे रहे थे, फिर भी वो यूरिन पास नहीं हो रहा था। बॉडी लगातार इन दिनों में सूजते जा रही थी, पूरी बॉडी सूज चुकी थी। ये भाई बताते हैं कि ये बहुत ज़्यादा परेशान दुखी हो गए थे। इनके घर वालों को लगा जो इनके दादाजी हैं अब वो नहीं बचेंगे। परिवार के लोग एक एक करके मिलना आना शुरू कर चुके थे।
क्या हो गया था बताओ?
मेरे दादाजी ना मतलब 15 दिन से पूरा मतलब बेड में पूरा लेटे थे, उसका पैर हाथ और पूरा पेट मतलब सूज गया था। और मेरे मम्मी के और मेरे पापा के पूरा फैमिली वाले सब आ गए थे और मतलब सब पानी भी पिला लिए थे कि मरने वाले पे हालात है बोलकर।
हाँ,
फिर सब पानी भी पिला लिए। फिर लास्ट में मुझे याद आया कि अनोइंटिंग वाले यहाँ से हम लोग 28 सितंबर को लेकर गए थे। फिर उसको
मतलब जो तुम्हारे दादा थे वो 15 दिनों से उनको यूरिन नहीं हो रहा था,
बाथरूम में यूरिन हो रहा था।
बाथरूम और यूरिन नहीं हो रहा था, और उनका जो पूरा शरीर है वो सूज गया था।
हाँ हाँ, सुन हो गया पूरा।
डॉक्टर को दिखाए 15 दिनों में, इलाज करवाए, लेकिन कोई आराम नहीं मिला, कोई आराम नहीं मिला।
हाँ हाँ, नहीं नहीं,
और उसके बाद में पूरी फैमिली जो थी वो तुम्हारे दादा से मिलने के लिए आ गई और वो समझ गए कि अब इसका आखिरी दिन है, और जैसे आखिरी में मरने से पहले पानी पिलाया जाता है वैसा पानी पिलाए।
हाँ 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 हाँ
तब तुमको याद आया कि मेरे पास अनॉइंटिंग ऑयल है, तब तुमने अनॉइंटिंग ऑयल को पिलाया।
हाँ।
फिर क्या हुआ?
फिर मम्मी ने प्रार्थना करके पिलाया। फिर उसका हाथ पर जो सूज के पूरा मुट्ठी बंद हो गया था, फिर खुलने लगा। जो बोलने में मतलब तकलीफ हो रहा, फिर बोलने लगा, उसका श्वास फिर आया, फिर सबके में हाय जिया मतलब।
हाँ हाँ, और उसके बाद में उसको यूरिन होने लगा, मोशन होने लगा।
हाँ, फिर उसके बाद हाँ, फिर बाथरूम वाथरूम सब उसका फिर खुल गया, फिर अभी आज़ाद है वो।
वो अनॉइंटिंग ऑयल पीने के बाद में जो था, जो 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 मुट्ठी था वो खुल गया, सूजन चला गया, यूरिन होने लगा, मोशन आने लगा, वो होश में आ गए और अब वो बिल्कुल स्वस्थ और जीवित हैं।
हाँ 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 हाँ।
ओ चर्च, ये बड़ी गवाही है।